आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो कोई कहानी या किस्सा नहीं है, बल्कि हकीकत है, जो उस देश की सच्ची घटना है जिसे कभी सोने की चिड़िया कहा जाता था। लेकिन ब्रिटिश सरकार द्वारा सारा सोना भारत को लूट कर ले गए। लेकिन अभी भी भारत के कई हिस्सों में प्राचीन समय के लोगों द्वारा गाड़ा हुआ सोना बहुत सा धन है, जिसे वो चोरी हो जाने के डर से ज़मीन में गाड़ देते थे और उनकी मौत के बाद वो सोना चांदी बस धरती के गर्भ में ही रह गया। ऐसी ही एक घटना आजकल यूपी के उन्नाव जिले के डौडियाखेड़ा गांव में हो रही है, जहां के एक साधु जिनका नाम शोभन सरकार के नाम से जाना जाता है और वहां के राजा राव राम बख्श सिंह की आत्मा ने उनको ज़मीन में गाड़ा 1000 टन सोने का रहस्य बताया, जो आज के सोने के रेट के हिसाब से इसकी कीमत आंके तो 29 खरब रुपए के लगभग बैठती है। कौन थे राजा राव राम बख्श सिंह? कहाँ से आया इतना सोना? कैसे हुई राजा की मौत? इन सारे पहलुओं को पर प्रकाश डालते हुए इतिहासकार श्री चंद्रकांत तिवारी के अनुसार क्रांतिकारी सूरवीर राजा ने 1857 की क्रांति के दौरान अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए थे। वह कौन थे और कब से वह इस किले में रह रहे थे, किसी को स्पष्ट मालूम नहीं है। यहाँ के इतिहासकारों की माने तो 2 जून 1857 की क्रांति में डिलेश्वर मंदिर में छिपे 12 अंग्रेज को जिंदा जला दिया था। इसमें जनरल डी फॉक्स भी मौजूद थे। कहा जाता है कि राजा चंदिका देवी के बहुत बड़े भक्त थे और रोजाना सुबह मां चंदिका का दर्शन करने के बाद ही सिंहासन पर बैठते थे। लोगों के अनुसार राजा राव राम बख्श सिंह पूजा करने के बाद अपने गले में एक गेंदे के फूल की माला जरूर पहने रहते थे। यही वजह है कि जब अंग्रेजों ने उनके अंग्रेजों को जिंदा जलाने की सज़ा के रूप में फांसी की सज़ा सुनाई गई और उनको फांसी पर लटकाई गई तो उन्हें कुछ नहीं हुआ।
इस तरह 3 बार उनको फांसी दी गई, मगर राजा को कुछ नहीं हुआ। तब राजा राव राम बख्श सिंह ने अपने गले में पड़े फूल की माला को उतार कर गंगा जी में फेंक दिया और गंगा ने अपनी आगोश में लेने की प्रार्थना की। इसके बाद जब अंग्रेजों ने उनको फांसी पर लटकाया तब उनके प्राण से शरीर निकला था। डौंडियाखेड़ा के बुजुर्गों का कहना है कि यह खजाना बड़ा तिलिस्मी है। 8 तारीख से सोने की खोज शुरू करने वाली एसएसआई की स्टडी भी इस बात की तस्दीक करती है कि खजाने को हासिल करना बहुत टेढ़ा काम है। अध्ययन के अनुसार डौंडियाखेड़े के प्रतापी राजा राम बख्श सिंह जिस किले में सोने का खजाना दबा होने की बात कही है, उस किले को तिलक चंडी राजपूत ने 17वीं शताब्दी के दौरान बनाया था। ओम जी तर्क देते हैं, भले ही राजा को फांसी हुए 150 साल से अधिक हो चुके हैं, लेकिन 5 साल पहले तक गांव के बच्चों ने तक ने राजा साहब को सफ़ेद घोड़े और 4-5 सैनिकों के साथ मंदिर आते देखा और किले की रक्षा करते हुए देखा है। ग्राम प्रधान अजय पाल सिंह जो गांव में मौजूद हुए वो बताते हैं कि उस इलाके में घोड़े की टाप और मंदिर में किसी की रोज़ पूजा करने के निशान अब भी दिखते हैं। हालांकि ख्वाबों के खजानों का यह दावा अब भी विशेषज्ञों को हैरान में डाले है। ऐसा माना जाता है कि तालुकदार ने पहले खजाना दबाया और फिर किले का निर्माण किया। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाली कई रियासतों के राजाओं ने राजा राम बख्श के किले को सुरक्षित मानते हुए अपना खजाना वहां दबा दिया। एसआई व भूगर्भ वैज्ञानिकों की जांच के मुताबिक किले में 15 फुट नीचे खजाना मिलने की संभावना बताई जा रही है। इसमें दबे सोने की कीमत करीब 3 लाख करोड़ रुपए बताई जा रही है। स्वामी ओम के मुताबिक राजा राव राम बख्श सिंह सपने में नहीं आए थे, बल्कि साक्षात प्रकट हुए थे।
तभी उन्होंने सरकार से सोना निकलवाने की बात कही थी। मरा हुआ राजा घोड़े पर घूमता था। ओम स्वामी के अनुसार दिवंगत राजा राव राम बख्श सिंह पहले तक इस इलाके में घोड़े पर ही सवार होकर घूमा करते थे। वे किले के आसपास घूमा करते थे। उन्हें इस इलाके के कई लोगों ने देखा है। स्वामी जी के मुताबिक गांव डौडियाखेड़ा का बच्चा बच्चा इसके बारे में बताएगा। गांव के ही एक और बुजुर्ग आदमी सीताराम ने बताया कि जब उनकी उम्र 10 साल की थी तब एक बार सरकार ने यहाँ खुदाई करवाना चाहा था। इसके लिए करीब एक दर्जन के आसपास मजदूर भी लगाए थे, मगर कहते हैं कि जैसे ही मजदूरों ने इस किले में खुदाई आरंभ की, उसी समय वहाँ कई सांपों ने मजदूरों पर हमला बोल दिया। इसमें 2 मजदूर की मौत भी हो गई थी। इसके बाद वहाँ से खजाना को लेकर कोई खुदाई नहीं हुई। पुरातत्व की टीम 12 अक्टूबर से कैंप लगाकर सफाई का काम शुरू कर दिया है और 18 अक्टूबर को स्वर्ण भंडार की खुदाई का काम शुरू हो गया है। उन्नाव के पूर्वा क्षेत्र के एक ही परिवार के 4 लोग राजा के वारिस होने की बात कह रहे हैं। उन्होंने प्रशासन से स्वर्ण भंडार में अपना हक लेने की बात कही है। साथ ही राजा के किले के कुछ ज़मीन पर अपना घर बनवाने की बात कही है। लेकिन अब आपको बताऊं कि वहां पर खजाना खोदने का कार्य सरकार द्वारा बंद करा दिया गया है, क्योंकि उसमें स्वामी जी की मांग और उनके परिवार के वारिसों की मांग जायज़ नहीं थी और ये सरकार को उचित नहीं लगा। इसलिए वहाँ पर खजाना ना होने की बात को लेकर अब वहाँ पर कार्य बंद करा दिया गया है और वहाँ पर सुंदरीकरण के रूप में राजा का व्यवस्थित मंदिर बनाया गया है और कई वहाँ पर इस तरीके से विकास कार्य सरकार द्वारा किए जा रहे हैं। लेकिन सरकार ने कहा है कि हम वहाँ खजाना नहीं खोदेंगे, अगर खजाना है भी तो वह राजा की नींव में सुरक्षित रहेगा। मित्रों, मुझे उम्मीद है आप सभी को यह घटना अच्छी लगी होगी और आप इसे YouTube पर भी देख सकते हैं। यह एक सच्ची घटना है जो उत्तर प्रदेश के उन्नाव ज़िले की है, डौडियाखेड़ा गांव की सोने के, जिसमें 1000 टन सोना होने की बात बताई गई है और यह 101% सत्यता है।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।